अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नूर, आप हैं मेरे साथ मेरे YouTube channel Noor boutique official पे। आज आपको मैं ज़िप लगाना सिखा रही हूँ, किस तरह से आप अपनी shirt की बैक साइड पे परफेक्ट तरीके से और इजी तरीके से ज़िप लगा सकते हैं। तो इसके लिए मैंने मार्किंग स्टार्ट की है। मार्किंग मैंने शोल्डर लेंथ से लेकर नीचे तक एक मैंने सेवन एंड हाफ पे निशान लगाया है और मुझे चाहिए नाइन इंचज़ की लेंथ की ज़िप, तो मैं एक निशान लगा रही हूँ एट एंड हाफ पे, यानी हाफ इंच मैंने कम लिया है ज़िप की लेंथ से। तो इसको इस तरह मैं सेंटर से कट कर लूँगी। आप कर लें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को हिट करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे, क्योंकि मेरे चैनल पे आपको मिलने वाले हैं सिलाई की बहुत ही प्रोफेशनल टिप्स जो आपको शायद ही किसी ने इस तरह के प्लेटफॉर्म पे सिखाया हो। तो मेरे साथ कनेक्टेड रहिए। ये देखें मैंने कट कर लिया है। कट करने के बाद इसकी लेंथ चेक कर लें, एट और नाइन मुझे इसकी चाहिए थी ज़िप की लेंथ, और नाइन से टू इंच एक्स्ट्रा मैं लूँगी। ग्यारह इंच की मुझे एक पट्टी चाहिए लेंथ में और वन एंड हाफ इंच इसकी चौड़ाई होगी। तो इस तरह आप एक पट्टी कट कर लें जिस तरह ये मैंने की है। अब मैं इसको सेंटर फोल्ड कर रही हूँ प्रेस के साथ। सेंटर फोल्ड करने के बाद इसको लेंथ से भी आपने सेंटर फोल्ड करना है इस तरह करके। तो अब मुझे लेंथ जो सही लेंथ थी हमारी परफेक्ट ज़िप की वो मुझे चाहिए नौ इंच चाहिए, तो मैं फोर एंड हाफ पे निशान लगा रही हूँ। इसको खोलेंगे तो ये नाइन इंचज़ हो जाएगी। इस तरह नाइन इंचज़ पे दोनों साइड पे निशान लगाने के बाद ऊपर से एक एक इंच छोड़ के दोनों साइड से तो एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने कट कर दिया है। कट करने के बाद इसको साइड से हाफ हाफ पैर का मार्जिन अंदर की तरफ फोल्ड करके तो इसको आप सिलाई लगा लें या फिर आप यू एच यू की मदद से भी इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरह करने के बाद आपने कपड़े को नीचे रखना है, जो पट्टी हमने सेंटर से तैयार की है। सेंटर फोल्डिंग करने के बाद यहाँ पे हमारी प्रेस का निशान आ चुका है सेंटर में, इसलिए हमें इजीली पता चल सकता है कि पट्टी जो हमने एक तैयार की है उसका सेंटर कौन सा है। अब देखें यहाँ पे हमने सेंटर के साथ ये कटिंग मिला के इस तरह रखना है। तो एक साइड से हमने आधे पैर की सिलाई के साथ बिल्कुल सीधी सिलाइयों के साथ हमने इस पट्टी को लगाना स्टार्ट कर देना है। मैंने पट्टी इसलिए नीचे रखी है ताकि आप शर्ट्स को देखते हुए, shirt को देखते हुए आप सिलाई लगाएं। अगर हम shirt नीचे रखते हैं, पट्टी ऊपर रखते हैं, तो मे बी shirt कहीं से टेढ़ी सिलाई आ जाए shirt के ऊपर, जो आपकी ज़िप की खूबसूरती को ख़त्म करेगी। तो यहाँ पे जब आप आते हैं कॉर्नर बनाने के लिए, तो यहाँ पे बहुत ही स्लोली आहिस्ता आहिस्ता से आप इसकी शेप बनाते जाएं और एक कोना इस तरह ऐसे दूसरी तरफ को मोड़ लें। अब यहाँ पे एक चीज़ है, बहुत सारे लोग जो हैं यहाँ पे दो टांकों को लेके तो फिर इसको टर्निंग करते हैं, इसको फिर टर्न करते हैं। जो वो ज़िप का जो हाला जो हम एक तैयार करते हैं वो खुल जाता है, तो उसकी वजह से ज़िप की उसकी परफेक्शन नहीं ठीक रहती। तो आप इस तरह करें, वी शेप में जैसे एक होता है, ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरह से, यहाँ तक मुझे चाहिए तो इस तरह जैसे वी शेप होती है इस तरह लाइटली आपने स्मूथली बिल्कुल यहाँ से दूसरी तरफ को मोड़ना है और इस तरह सिलाई को दूसरी तरफ से पक्का करते हुए आपने निकाल लेना है। यहाँ से मैं सेंटर से करूँगी इसको कट। यहाँ से कट करने के बाद कॉर्नर पे आपने डीप कट देने हैं, ज़रा एहतियात के साथ आपको कट करना होगा। इस तरह कट करने के बाद आपने लगानी है सिलाइयाँ, जो एजिस पे मैं लगाती हूँ, गले के ऊपर भी लगाती हूँ और कोई भी पट्टी अटैच करूँ तो उसके ऊपर मैं एजिस की सिलाई ज़रूर लगाती हूँ। उससे फ़ायदा ये होता है कि ये सिलाई मज़ीद पक्की हो जाती है, हमारी निकलती नहीं है बैठने उठने से, या फिर फिटिंग ज़्यादा भी हो तो फिर भी सिलाइयाँ निकलने का बिल्कुल भी खदशा नहीं रहता। तो इस तरह आपने यहाँ पे एजिस की सिलाई लगाने के बाद आपने इसको एक दफ़ा अच्छे से प्रेस कर लेना है। प्रेस करने के बाद मैं आपको देने वाली हूँ एक बहुत ही अच्छी टिप जो आप घर बैठे ज़िप लगा सकते हैं। जो अनप्रोफेशनल लोग हैं, जो सिलाई को नहीं समझते, वो भी आसानी के साथ लगा सकते हैं। तो उसके लिए देखिए ये मैंने प्रेस कर लिया है, ज़िप को मैंने इस तरह नीचे रखा है। अब यहाँ पे मोस्टली लोग जो हैं वो ज़िप को पहले खोल लेते हैं फिर उसको लगाना स्टार्ट करते हैं। हमने ज़िप को पहले खोलना नहीं है, एक साइड कपड़े के नीचे हमने ज़िप को अंदर कवर करना है। ये देखें ज़िप बंद है हमारी, इस तरह ज़िप को अंदर कवर करके जितना हमने इसको कपड़े को ऊपर दबाव देना है इसका shirt का, तो उसी तरह ज़िप को अंदर कवर करके तो आप हाफ पैर जो होता है पाइपिंग वाला उसके साथ ज़िप के साथ दबा के सिलाई लगाएं और कपड़े का हाफ पैर का मार्जिन तकरीबन ज़िप के ऊपर चढ़ा के लगाएं। तो इस तरह जब आप लगाएंगे तो देखें आप देख सकते हैं दूसरी साइड से जो हमारा कॉर्नर है वो बिल्कुल ज़िप के साथ जाके मिल रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे, ये देखें। अब यहाँ पे आपने जो ज़िप के साथ इसको मिला के रखना है, आपने किसी पिन के साथ यहाँ से कॉर्नर बहुत अच्छे से सेट कर लेना है और यहाँ पे ज़िप के साथ हमने मिला के रखना है। थोड़ी सी हम ऐसे ही अटैच करूँगी मैं, तो अटैच करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। आपने याद से ज़िप को खोल लेना है ताकि आपका ये जो हैंडल है ज़िप बंद करने और खोलने के लिए ये ज़िप के अंदर आए, ज़िप की बाहर वाली साइड पे ना कवर हो जाए। तो इस तरह यहाँ तक लगाने के बाद इसको खोल लें, पीछे की तरफ कर दें और आप इसको लगाते जाएं, आसानी के साथ आपकी ये लग जाएगी। देखें बिल्कुल इस, बिल्कुल इसकी किनारियों के साथ मिला के मैं इसको लगा रही हूँ, एजिस की सिलाई है। और पीछे से ज़िप को बंद करते जाएं ताकि ज़िप हमारी टेढ़ी ना हो, इक्वल लगे दोनों साइड से। समटाइम्स ऐसा भी होता है कि ज़िप जो है ना एक साइड से उसका खिंचाव आ जाता है और एक साइड से लूज़ रहती है, उस वजह से भी थोड़ी सी ज़िप बंद करने में मुश्किल होती है। तो इस तरह आप कर लें इसको।
ये फाइनली तकरीबन ज़िप लग चुकी है। तो इस तरह आप लगाइएगा। तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। जो तरीका मैं आपको सिखाती हूँ वो पूरे एक्सपीरियंस के बाद ही मैं आपसे शेयर करती हूँ। और मेरा आ, मेरी कोशिश होती है कि मैं आपके साथ आसान से आसान तरीका शेयर करूँ। तो ये इस तरह ज़िप लग चुकी है। यहाँ पे इसको कटिंग करके तो दोनों साइड से ज़िप को इसके अंदर मैं पक्का कर लूँगी। तो आप रहिए मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत शुक्रिया आप लोगों के प्यार का, मोहब्बत का। तो अल्लाह हाफिज़।